आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
चलिए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। सो क्वेश्चन में दिया क्या होगा, how many of following salts have pH less than 7 at 25 degree Celsius. So हमें बहुत सारे साल्ट दिए गए हैं, ठीक है। हमें बताना है किन किन साल्ट्स का पीएच जो है वो लेस देन 7 होगा। सो, किन सॉल्ट्स का पीएच लेस देन 7 होता है बेसिकली जब हम उसको वाटर में ऐड करते हैं। So the salt having weak base, जो जो salt weak base plus strong acid से बने होते हैं, स्ट्रॉन्ग एसिड से बने होते हैं, उनका जो पीएच है वो 7 से कम होता है। क्योंकि देखो जो एसिड्स हैं, एसिड्स का पीएच जो होता है, for acids, for acids pH is less than 7। So acid के लिए पीएच जो है वो लेस देन 7 ही होता है। सो, हमें देखना कौन कौन से साल्ट हैं, चलिए देखते हैं। फर्स्ट है NH4Cl। So NH4Cl, NH4 first Cl, ठीक है। अब NH4Cl किससे बना है? NH4OH plus HCl। अब NH4OH जो है वो वीक बेस है और जो HCl है वो स्ट्रॉन्ग एसिड है। सो, इसमें pH लेस देन 7 होगा, ठीक है। मैं बताया भी weak base plus strong acid, जो जो भी weak base plus strong acid से बने हैं वो उनका पीएच जो है 7 से कम होगा। चलिए अब आया हमारे पास दूसरा NaCN। NaCN का देखते हैं हम। NaCN, NaCN, NaCN किससे बना है? NaOH plus HCN। अब HCN जो है वो वीक एसिड है और जो ये NaOH है वो स्ट्रॉन्ग बेस है। सो, ये तो उल्टा है बिल्कुल, हमें तो weak base plus strong acid चाहिए। यहाँ पे वीक एसिड है, स्ट्रॉन्ग बेस है, वीक एसिड, तो जिससे क्या है ये इसका पीएच जो है 7 से ज़्यादा होगा। सो, ये हमें नहीं देखना। अब आई थर्ड ऑप्शन, थर्ड पे कौन है? C H three N H three C L, C H three N H three C L. So ये किससे किससे बना है? ये बना है C H three N H three O H plus H C L. So ये वीक बेस है और ये स्ट्रॉन्ग एसिड है। सो इसका पीएच जो होगा लेस देन 7 होगा, ठीक है, weak base plus strong acid. अब आते हैं फोर्थ ऑप्शन पे। फोर्थ ऑप्शन, फोर्थ ऑप्शन क्या है हमारे पास? C, C six H five O H, C six H five O N A. अभी किससे किससे बना है? ये बना है C six H five O H plus N A O H. अब ध्यान दीजिए, जो फिनोल है, फिनोल एक अच्छा एसिड है, बट वो बहुत ज़्यादा अच्छा एसिड नहीं है, मतलब ऐसे कह सकते हैं हम वीक एसिड कह सकते हैं, वीक एसिड। प्लस जो NaOH है वो स्ट्रॉन्ग बेस है, वो स्ट्रॉन्ग बेस है, ठीक है। तो जिससे हम कह सकते हैं कि ये इसका पीएच जो है वो ग्रेटर देन सेवन होगा। सो इसको भी हम कंसीडर नहीं कर रहे। सो अब आया फिफ्थ ऑप्शन हमारे पास। फिफ्थ ऑप्शन, फिफ्थ ऑप्शन क्या है हमारे पास, चलिए देखते हैं। N O, N A O C L, N A O C L. अब ये किससे बना है? ये बना है एन ए ओ एच जो कि स्ट्रॉन्ग बेस है, प्लस एच ओ सी एल जो कि वीक एसिड है, वीक एसिड, वीक एसिड है। सो इसका पीएच जो है सेवन से ज़्यादा होगा, सो इसको भी हम काटा मार देते हैं। अब आ रही है सिक्स की। सिक्स कौन है? ये है F E C L three. चलिए देखते हैं इसका F E C L three का, F E C L three कैसे बना है। F E C L three ये बना है जो कि वीक बेस है, weak base plus H C L, three H C L जो कि स्ट्रॉन्ग एसिड है, स्ट्रॉन्ग एसिड। सो इसका जो पीएच है वो लेस देन सेवन होगा, सो इस पे हम टिक मार देते हैं, ठीक है, लेस देन सेवन। अब आया seventh option, seventh option, seventh option देखते हैं। चलिए क्या है, N H four twice S O four, ammonium sulphate, N H four twice S O four. So ये किससे बना है? बेसिकली ये बना है N H four O H plus H two S O four. अब H two S O four तो स्ट्रॉन्ग एसिड है और जो एन एच फोर ओ एच है ये वीक, वीक, वीक बेस है और ये स्ट्रॉन्ग एसिड है। सो, जिससे हम कह सकते हैं इसका पीएच जो है सेवन से कम होगा, सो टिक मार देते हैं। अब आया एट्थ ऑप्शन, ठीक है। अब एट्थ ऑप्शन क्या है हमारे पास, जिंक सल्फेट। अब देखते हैं जिंक सल्फेट कैसे बना, जिंक सल्फेट कैसे बना है। जिंक सल्फेट बना है जिंक हाइड्रोक्साइड जो कि एक वीक बेस है, plus H two S O four जो कि स्ट्रॉन्ग एसिड है। सो, इसका भी पीएच जो है वो लेस देन सेवन ही होगा। तो इस पर भी टिक मार देते हैं। अब आया नाइन्थ ऑप्शन हमारा। सो जिंक सल्फेट के बाद क्या क्या है हमें? A L C L three अब A L C L three का देखते हैं। A L C L three so ये किससे बना है? ये बना है एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड। सो ये जो कि वीक बेस है और एच सी एल जो कि स्ट्रॉन्ग एसिड है, स्ट्रॉन्ग एसिड। सो ये इस पर भी हम टिक मार देते हैं। सो इसका भी पीएच जो है लेस देन सेवन ही होगा। अब आया टेंथ ऑप्शन हमारे पास। चलिए टेंथ ऑप्शन का देखते हैं। टेंथ ऑप्शन क्या है हमारे पास? N A N O three. So N A N O three, N A N O three किससे बना है? ये बना है H N O three plus N A O H. अब जो एच एन ओ थ्री है ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, स्ट्रॉन्ग एसिड, और जो एन ए ओ एच है ये स्ट्रॉन्ग बेस है। So strong acid plus strong base neutral solution बनाएंगे। सो इसका पीएच जो है वो सेवन होगा, ना कि लेस देन सेवन। सो इस पर हम काटा मार देते हैं। अब आया हमारे पास आखिरी ऑप्शन, ठीक है, इलेवेंथ। इलेवेंथ क्या है हमारे पास? C U copper nitrate, copper nitrate. So ये किससे बना है? Copper hydroxide plus H N O three. अब H N O three strong acid है, स्ट्रॉन्ग एसिड, और जो कॉपर हाइड्रोक्साइड है ये वीक बेस है। सो इसका भी पीएच जो है लेस देन सेवन ही होगा, इस पर टिक मार देते हैं। होप आप समझ गए होंगे भी कैसे करना है। बेसिकली मैं हाईलाइट कर दे रहा हूँ जिनका पीएच लेस देन सेवन होगा। कॉपर नाइट्रेट, ठीक है, A L C L three, zinc sulphate. Main चीज आपको देखना है कि वीक बेस है, वीक बेस क्या स्ट्रॉन्ग एसिड है कि नहीं है। Ammonium sulphate, F E C L three and N H four C L, N H four C L और C H three N H three C L, ठीक है। सो ये सब है हमारे पास जिनका जो पीएच है वो लेस देन सेवन होगा, जिन जो साल्ट्स जिनका पीएच लेस देन सेवन।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।